हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 15 developer beta 2 Apple ने कर दिया रिलीज। पब्लिक बेटा अभी तक नहीं आया, ये डेवलपर बेटा है और इसका जो है ये अपडेट का सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ कि क्या कुछ नया है इस अपडेट के अंदर और कौन से कौन से नए फीचर्स हमको इस वाले अपडेट में देखने मिलने वाले हैं और क्या आपको ये अपडेट डाउनलोड इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। 15 का डेवलपर बेटा 2 ये 15.0 है और इसका डेवलपर बेटा 2 जो है ये आया है डेढ़ जीबी का अपडेट मेरे आईफोन 12 प्रो मैक्स पे। किसी भी आईफोन पे आप करेंगे तकरीबन इतना ही रहेगा। पहला जो अपडेट आया था वो चार पाँच जीबी का था, दूसरा अपडेट जो आया है वो डेढ़ जीबी के आसपास का है। अब यहाँ पे अपडेट के पहले का जो बिल्ड नंबर था वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये बेटा वन का था, वो था एंड में डब्ल्यू लेटर के साथ। और इसी के साथ दोस्तों अवेलेबल फ्री स्पेस अपडेट से पहले था 39.3 जीबी और मोडेम फर्मवेयर था 2.03.01। अपडेट के बाद अवेलेबल फ्री स्पेस जो है यहाँ पे स्लाइटली बढ़ा है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अपडेट के बाद का जो बिल्ड नंबर है वो यहाँ पे एच लेटर के साथ आया, यानी कि धीरे धीरे जो है हम एक ही तरफ बढ़ रहे हैं। जब फाइनल वर्जन रिलीज़ होगा तो वो जो है गोल्डन मास्टर के बाद आएगा। और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे नया मोडेम फर्मवेयर भी हमको देखने मिल रहा है जो कि है 2.06.00। अब यहाँ पे दोस्तों क्या कुछ इस अपडेट में नया आया है वो देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेटवर्क परफॉर्मेंस, बैटरी परफॉर्मेंस सब चीज़ बताऊंगा, क्योंकि मैं इसको काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रहा हूँ, यानी कि तकरीबन जो है 24 घंटे हो गए इसको इस्तेमाल करते करते। तो यहाँ पे इस वाले अपडेट के अंदर सबसे पहली चीज़ जो चेंज हुई है वो मैप का आइकन है। मैप का आइकन जो है इस तरीके का नहीं रह रहा था बेटा वन के अंदर, तो यहाँ पे नया मैप का आइकन आया है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ। अब यहाँ पे जो अगली चीज़ चेंज हुई है दोस्तों वो है फोकस मोड। अब फोकस मोड पे आप इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे find focus in the day करके लिखा आता है। पहले जो है अलग टाइप का एनिमेशन और अलग चीज़ यहाँ पे लिखी आ रही थी बेटा वन में, तो ये यहाँ पे चेंज हुआ। अब फोकस मोड जो है iOS 15 के, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है जिसमें आप अलग अलग प्रोफाइल्स बना सकते हो। ये बाय डिफॉल्ट आपको ये प्रोफाइल्स मिलते हैं और एक्स्ट्रा प्रोफाइल्स आपको बनाना है तो वो भी आप बना सकते हैं यहाँ पे। अभी जो फोकस मोड है इसके लिए हम सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पे जो चेंजेस हुए हैं वो भी चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जहाँ पे डी एन डी हुआ करता था, डू नॉट डिस्टर्ब होता था, वहीं पे फोकस मोड है। और फोकस मोड के अंदर जो कोई फोकस मोड आप यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, जैसे स्लीप मोड यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे जो है कस्टमाइजेशन के अंदर दो ऑप्शन हमको अब नजर आएंगे इस वाले बेटा के अंदर। ये नया है, यहाँ पे यहाँ पे home screen and lock screen दो ऑप्शन है। यहाँ पे मैं एक बार लाइट मोड जो है वो ऑन कर देता हूँ ताकि ज़्यादा अच्छे से आपको नजर आए। तो यहाँ पे होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन दो ऑप्शन है। होम स्क्रीन पे आप जाएंगे तो यहाँ पे हाइड नोटिफिकेशन बैजेस का ऑप्शन है, वो आप हाइड कर सकते हैं। जो जो ऐप आइकन के ऊपर जो है नोटिफिकेशन बैजेस आते हैं तो इसको आप ऑन करेंगे तो वो हाइड हो जाएंगे जब डू नॉट डिस्टर्ब पे होगा आपका फ़ोन। और उसी तरह से कस्टम पेजेस का ऑप्शन है, जहाँ पे कस्टम पेजेस में आप चूज़ कर सकते हैं पेज के कौन सा पेज जो है आपको दिखना चाहिए उस मोड के अंदर, जैसे स्लीप मोड है, डू नॉट डिस्टर्ब मोड है, आप उसको पूरी तरह से जो है कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसी तरह से लॉक स्क्रीन का भी ऑप्शन यहाँ पे ऐड किया गया है, जहाँ पे साइलेंट जो नोटिफिकेशंस है वो शो होंगे लॉक स्क्रीन के ऊपर। आपका जो लॉक स्क्रीन होता है, नोटिफिकेशन पैनल होता है, वहाँ पे शो होंगे। अगर आपको वो भी नहीं देखना है, बिल्कुल ही डिस्टर्ब नहीं होना है, तो इसको आप ऑफ कर देंगे तो नोटिफिकेशन भी वहाँ पे नजर नहीं आएंगे जब तक कि आप वो फोकस मोड जो है बंद ना करें। तो ये भी एक नई चीज़ और अच्छी चीज़ यहाँ पे ऐड हुई है। अगली जो चीज़ यहाँ पे एप्पल ने चेंज किया है दोस्तों, वो एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन मैं बता दूँ आपको। वॉलपेपर के अंदर आप जाएंगे तो चूज अ न्यू वॉलपेपर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टिल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कोई भी वॉलपेपर पे आप टैप करेंगे तो यहाँ पे जो है लोडिंग करके लिखा आता है। पहले लोडिंग नहीं लिखा आता था तो पता नहीं चलता था कि लोड हो रहा है नहीं हो रहा है, लेकिन अभी जो है इस तरीके से आपको लोडिंग वाला ये एनिमेशन देखने मिलेगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि wallpaper is loading in the background. ये ऐसी छोटी सी चीज़ है, लेकिन छोटी छोटी यूजफुल चीज़ों को लेकर ही iOS जो है वो बेहतर बनाया जाता है। गाइज आपके पास एप्पल वॉच है और एप्पल वॉच पे आपने अगर बेटा वर्जन डाल के रखा है, जो इतना रिकमेंडेड नहीं होता क्योंकि उसको निकालना बहुत ही मुश्किल होता है, तो वहाँ पे आपको जो वॉच फेसेस है उसके अंदर नया जो पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन आया है, जिसमें आप कोई भी फोटो को पोर्ट्रेट मोड वाली फोटो बना के अपनी वॉच पे लगा सकते हैं, वो ऑप्शन भी आपको देखने मिलेगा अगर आपका वॉच ओएस जो है वो बेटा वर्जन पे चल रहा है तो। अगला जो अपडेट आया है दोस्तों वेदर एप्लीकेशन के अंदर आया। यहाँ पे जब इसको ओपन करेंगे तो नया स्प्लैश स्क्रीन आपको यहाँ पे नजर आएगा, जहाँ पे इसके बारे में जो एडिशनल फीचर्स है वो आपको देखने मिलेंगे कि नया डिजाइन है, नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे रेन और स्नो के या स्टॉर्म वगैरह हो रहा है तो उसके भी। और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे वेदर मैप्स जो है आपको जो है प्रेसिपिटेशन, एयर क्वालिटी और टेम्परेचर मैप्स वगैरह जो है सारी चीज़ें बताएगा। तो ये पहले बता चुका हूँ आपको, बस यहाँ पे एक नया स्प्लैश स्क्रीन आपको इसका देखने मिल रहा है। सेम स्प्लैश स्क्रीन आपको जो है नोट्स एप्लीकेशन में भी देखने मिलेगा। इसमें भी जो नए फीचर्स है, जैसे आप हैशटैग लगा सकते हैं, आप टैग कर सकते हैं किसी को। ये फीचर्स पहले आ चुके हैं बेटा वन में, लेकिन यहाँ पे आप जब नोट्स को पहली बार ओपन करेंगे, चूंकि मैं ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ इसलिए अभी आपको स्प्लैश स्क्रीन नहीं दिखा सकता, तो वो आपको वहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन न्यू वाली देखने मिलेगी। अब यहाँ पे दोस्तों जो इंपॉर्टेंट चेंज एप्पल यहाँ पे लेके आया, जो नया फीचर लेके आया, इसके बारे में पहले बता चुका है वो iOS 15 के लॉन्च इवेंट में, लेकिन अभी तक वो फीचर आया नहीं था, लेकिन अभी वो फीचर आ गया है। आप सेटिंग में जाएंगे और आपको यहाँ पे जाना है फेस टाइम में, और फेस टाइम में दोस्तों यहाँ पे आपको जो है शेयर प्ले का ऑप्शन देखने मिलता है। अब शेयर प्ले क्या है, आप जो है फेस टाइम कॉल के अंदर कोई भी चीज़ जो है वो शेयर कर सकते हैं सामने वाले का, जैसे म्यूजिक हो, वीडियोस हो, तो शेयर प्ले पे यहाँ पे आप टैप कर दीजिए और शेयर प्ले को जो है आपको ऑन कर लेना है। अब शेयर प्ले आपने ऑन कर लिया, अब आपको जो है फेस टाइम में चला जाना है, जहाँ पे आपको अगला जो नई चीज़ है वो मैं बताने वाला हूँ। फेस टाइम आपने ओपन कर लिया, यहाँ पे फेस टाइम के अंदर आप एक न्यू फेस टाइम कॉल जो है वो कर लीजिए। और ये जब न्यू फेस टाइम कॉल आप करते हैं तो उस टाइम पे जो है आपको यहाँ पे ये मल्टीपल ऑप्शंस देखने मिलते हैं टैप करने पे, जैसे शेयर लिंक का ऑप्शन है, साइलेंस ज्वाइन रिक्वेस्ट, और लोग ज्वाइन होना चाहते हैं तो उसको साइलेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे ग्रिड लेआउट का भी ऑप्शन है, तो उस पर भी टैप करके आप जो फेस टाइम कॉल में मल्टीपल लोगों के साथ एक साथ ग्रुप कॉलिंग करते हैं उसमें ग्रिड लेआउट को भी आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अब जब गाइज आपका फेस टाइम कॉल चल रहा है उसमें आप जो है स्वाइप अप करके ऐसे बाहर निकल सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे आप जो है म्यूजिक ओपन कर सकते हैं। जैसे आपने म्यूजिक ओपन किया तो यहाँ पे आपको शेयर प्ले म्यूजिक विथ का ऑप्शन आ जाता है, इस पे जो है आप टैप कर सकते हैं और टैप करके म्यूजिक को जो है शेयर कर सकते हैं। सेम चीज़ आप एप्पल टीवी में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एप्पल टीवी ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पे भी शेयर प्ले विद टीवी वाला ऑप्शन जो है आ गया। अब share play with Nabeel Nawab मैं कर सकता हूँ, जिस किसी भी कॉन्टैक्ट से आप कॉलिंग कर रहे हो।
उसके साथ आप शेयर प्ले कर सकते हैं, यानी कि फेस टाइम के अंदर आप जो है म्यूज़िक, वीडियोस, बहुत सारी चीज़ें जो है वो शेयर कर सकते हैं अपने फेस टाइम कॉन्टैक्ट्स के साथ। iOS 15 के बेटा 2 के अंदर जो अगला नया फीचर है दोस्तों वो आया सेटिंग्स के अंदर एक्सेसिबिलिटी में। यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आप एयरपॉड्स देंगे तो एयरपॉड्स का आइकन पहली बात तो चेंज नजर आएगा और यहाँ पे आपके जो भी एयरपॉड्स है उसके अंदर आपको फॉलो आईफोन का ऑप्शन देखने मिलेगा। अब ये ऑप्शन आपको एयरपॉड्स 2 के लिए भी देखने मिलेगा, एयरपॉड्स प्रो के लिए भी देखने मिलेगा। 2 के लिए ये सपोर्टेड नहीं है अभी तक, स्पेशल ऑडियो मैंने चेक करके देखा, लेकिन एयरपॉड्स प्रो और एयरपॉड्स मैक्स के अंदर ये चीज़ सपोर्टेड है। तो यहाँ पे फॉलो आईफोन का ऑप्शन आपको देखने मिलता है जिसको आप टॉगल ऑन ऑफ कर सकते हैं स्पेशल ऑडियो के लिए। अगले जो नए फीचर्स आए दोस्तों इस वाले अपडेट के अंदर वो आए हैं हेल्थ एप्लीकेशन के। हेल्थ एप्लीकेशन के अंदर आप शेयरिंग में चले जाएंगे तो यहाँ पे आपको हेल्थ शेयरिंग का ऑप्शन देखने मिलेगा जो आपके फैमिली मेंबर्स आपके साथ या आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ जो है शेयर कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि यू आर इन कंट्रोल, यानी कि आप कंट्रोल कर सकते हैं कितना डेटा शेयर करना है, नहीं करना है। आपको डैशबोर्ड और नोटिफिकेशन मिलेगा उसका dedicated as well as private और सिक्योर रहेगा आपका जो शेयरिंग है वो, मतलब जिसके साथ शेयर करना चाहते हैं वही देख पाएगा और कोई नहीं। और यहाँ पे इससे रिलेटेड ऐप्स वगैरह जो आपके फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है उसको भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगला फीचर आया है ब्राउज के अंदर। ब्राउज के अंदर आप जाएंगे, मोबिलिटी के अंदर आपको देखने मिलेगा वॉकिंग स्टेडीनेस। तो वॉकिंग स्टेडीनेस के बारे में एप्पल ने पहले बताया था, तो ये चीज़ जो है अब यहाँ पे आ चुकी है। मोबिलिटी में आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको वॉकिंग स्टेडीनेस का ऑप्शन देखने मिलेगा जो कि आप यहाँ से सेटअप कर सकते हैं। अगली चीज़ जो नहीं आई है दोस्तों यहाँ पे वो है नए इमोजीज। आपका जो आई मैसेज का एप्लीकेशन है उसमें जाएंगे, नए नए इमोजीज आपको देखने मिलेंगे। यहाँ पे अलग अलग हेड गियर के ऑप्शन भी है, जैसे यहाँ पे टर्बन वगैरह देखने मिल रहा है और मास्क भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अंदर आप मल्टीपल जो है कस्टमाइजेशंस कर सकते हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो, मैं इतना इंटरेस्ट नहीं हूँ, लेकिन अगर आप हो तो आप इसको जाके चेकआउट कर सकते हैं अपने आई मैसेज के अंदर इस वाले अपडेट में। अगली जो चीज़ नई आई है दोस्तों यहाँ पे आपके सेटिंग्स के अंदर, आपके एप्पल आईडी में, आपके आई क्लाउड के अंदर आई है। ये चीज़ जो यहाँ पे है वो है प्राइवेट रिले। प्राइवेट रिले पहले नहीं था, अब इस पर टैप करके आप इसको एनेबल कर सकते हैं। प्राइवेट रिले जो है ये iCloud प्लस के साथ जो है इंक्लूडेड है, इसको आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। इसमें आपको बेसिकली जो वीपीएन जैसी क्वालिटीज़ है, जो फंक्शनैलिटी है वो देखने मिलेगी। आपका आईपी एड्रेस जो है वो मास्क कर सकता है सफारी ब्राउजिंग के टाइम पे, और यहाँ पे एक वाइडर आईपी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइम और रीजन भी आप चेंज कर सकते हो, ये सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस है जो कि iCloud प्लस वाले हैं, तो यहाँ पे आप iCloud प्लस ले सकते हैं और जितना iCloud सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं उतना ही प्राइस यहाँ पे इसका है, जैसे सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर मंथ। अगली जो नई चीज़ आई है दोस्तों वो आई है शॉर्टकट्स एप्लीकेशन में। यहाँ पे प्लस आइकन पे टैप कर लीजिए, क्रिएट अ न्यू शॉर्टकट का आइकन है और यहाँ पे जो मेन्यू बटन है इस पे टैप कर लीजिए और यहाँ पे टैप करने के बाद आपको जो है रिसीव व्हाट्स ऑन स्क्रीन का ऑप्शन देखने मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे सीरी काम करता है वैसे ही रिसीव व्हाट्स ऑन स्क्रीन का ऑप्शन है। अब ये जब मैं शॉर्टकट बनाऊंगा तब आपको ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊंगा। बेसिकली यहाँ पे शॉर्टकट से आप मल्टीपल चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं, काम ले सकते हैं। तो व्हाट्स ऑन स्क्रीन जो है वो डेटा भी आप इसमें जो है इस्तेमाल आप कर पाएंगे। अगला जो छोटा सा चेंज आया दोस्तों फोटोज ऐप के अंदर आया है। फोटोज एप्लीकेशन को आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो मेमोरीज है वो लाइब्रेरी में सबसे पहले आपको जो है देखने मिलेगी और उसके बाद आपको फॉर यू टैब वगैरह देखने मिले। तो ये भी स्लाइड जो है चेंज यहाँ पे एप्पल ने किया है। iOS 15 beta 2 के बारे में और इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। उसके पहले iPad OS के बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ। यहाँ पे iPad OS 15 जो है बीटा 2 ये 1.31 जीबी का अपडेट आया था, उससे थोड़ा सा छोटा। और यहाँ पे बेसिकली वो सारे चेंजेस आपको देखने मिलेंगे जो उसमें देखने मिले थे। इसी के साथ दोस्तों iPad OS में आप जानते ही कि कहीं भी हम जो अब विजिट लगा सकते हैं, तो यहाँ पे विजिट्स के अंदर जो एप्पल म्यूजिक वाला विजिट है, इसके अंदर एक्सट्रीमली लार्ज साइज़ का ओवर साइज़ वाला जो विजिट है ये यहाँ पे आ चुका है। तो एप्पल म्यूजिक अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके काम की चीज़ है। मैं यूज़ ही नहीं करता तो यहाँ पे इसको लोड होने में भी टाइम लग रहा है, अदरवाइज यहाँ पे ये चीज़ जो है फटाफट आ जाएगी। और इसके बाद यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चेंज आया है गाइज, यहाँ पे आपके जो आईपैड है, आईपैड के अंदर जब आप एप्पल पेंसिल के साथ यहाँ से स्लाइड करते थे तो एक क्विक नोट वाला ऑप्शन जो है आपको देखने मिलता था। लेकिन अब जो है आपको एप्पल पेंसिल की ज़रूरत नहीं, आप अपनी फिंगर से भी स्वाइप करके यहाँ पे क्विक नोट को ओपन कर सकते हैं, जो कि बेटा वन में पॉसिबल नहीं था। अब यहाँ पे दोस्तों जो बग फिक्सेस है वो भी काफ़ी सारे एप्पल ने किया है, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे बग्स है जो फिक्स होना बाकी है। मुझे जब मैंने ये अपडेट किया उसके बाद एक प्रॉब्लम आया कि जो कोई मुझे कॉल कर रहा था एक रिंग के बाद वो फ़ोन कट हो रहा था ऑटोमेटिकली और वहाँ पे लिखा आ रहा था रिसीव्ड ऑन अदर डिवाइस, यानी कि जो मेरे दूसरे आईफोन्स है या आईपैड है उस पर रिसीव करना। लेकिन एक्चुअली जो कॉल ऑन अदर डिवाइसेस है वो मैंने ऑफ रखा था उस टाइम पे, फिर भी ऐसा हो रहा था। तब मैंने अपने फ़ोन को जो है एक बार रीबूट किया, एक बार रीस्टार्ट किया और उसके बाद वो प्रॉब्लम सॉल्व किया। तो ऐसे छोटे मोटे बग्स बेटा वर्जन में आपको देखने मिलेंगे, नॉर्मल वर्जन में भी देखने मिलते हैं, स्टेबल वर्जन में, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं। रेगुलर जो परफॉर्मेंस है डे टू डे लाइफ में वो सब स्मूथ है, सारे एप्लीकेशन अच्छे तरीके से चल रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों सेटिंग में आपको लेके जाता हूँ बैटरी के अंदर। बैटरी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है तो इसको भी चेकआउट कर लेते हैं। बैटरी में जाते हैं बैटरी हेल्थ में और बैटरी हेल्थ देख लेते हैं तो अभी भी सौ परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। वैसे चार्जर वाला कल वीडियो बनाया वो भी चेकआउट कर सकते हैं। चार्ज जो है वो किस तरीके का रहा है दिन भर का वो भी आप देख सकते हैं। स्क्रीन ऑन टाइम तकरीबन छः घंटे का मेरा रहा है आज दिन का। और यहाँ पे जो मैंने इसको लास्ट चार्ज किया था सेवेंटी फोर परसेंट पे किया था, वो था दोपहर के एक बजे मैंने इसको जो है उतना चार्ज करके निकाल दिया था। उसके बाद से अभी तक चल रहा है रात के तकरीबन बारह बजे और ट्वेंटी सेवन परसेंट है अभी भी। तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट जो है डिस्चार्ज हुई है बैटरी इतने घंटों में, जो कि अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे बैटरी लाइफ जो है अच्छी रही है, इसलिए मैं थोड़ा लेट वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको बैटरी की इन्फॉर्मेशन भी दे सकूँ। इसके बाद दोस्तों नेटवर्क परफॉर्मेंस अच्छा है इस वाले अपडेट में, कोई मुझे प्रॉब्लम महसूस नहीं हुआ, चाहे वो मोबाइल डेटा हो चाहे वाईफाई वगैरह हो, क्योंकि यहाँ पे नया मोडेम फर्मवेयर आया तो मे भी यहाँ पे कुछ ट्वीक्स जो है एप्पल ने किया है। और इसी के साथ अपना जो गीक बेंच का स्कोर है वो भी हम चेकआउट कर लेते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे आपके लिए जो है पहले ही इसको रन करके रखा था। तो सीपीयू स्कोर में क्या फ़र्क आया वो देख लेते हैं। यहाँ पे लास्ट जो अपडेट आया था वो आया था चौबीस मई को, और यहाँ पे चौबीस मई का अपडेट जो है उसमें one five nine three four one three eight था score, single core multi core वाला। और आज पच्चीस जून वाला जो अपडेट है उसमें one six zero seven four one two four. तो यहाँ पे स्लाइटली इंप्रूवमेंट ही हुआ है, कम नहीं हुआ है। मल्टी कोर थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन सिंगल कोर में परफॉर्मेंस थोड़ा सा बढ़ा भी है, तो यहाँ पे ठीक ही बात है। और यहाँ पे कंप्यूटेशन बेंचमार्क देख लेते हैं, बेंचमार्क कितना है, गेमिंग परफॉर्मेंस आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे चौबीस मई का स्कोर है नाइन वन सेवन फोर और आज पच्चीस जून का स्कोर है नाइन फोर थ्री थ्री। तो यहाँ पे सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट है, तो यहाँ पे डेफिनेटली परफॉर्मेंस में स्लाइटली जो है आपको इंक्रीज देखने मिल सकता है इसमें। तो ये था दोस्तों iOS 15 developer beta 2 का कंप्लीट वीडियो, जिसमें आपको सारे फीचर्स वगैरह मैंने एक्सप्लेन किया। अगर आप करना चाहते हैं इसको अपडेट तो कर सकते हैं। मैंने इसका तरीका जो है डाउनलोड एंड इंस्टॉलेशन का अपने Instagram में बताया, क्योंकि यूट्यूब पे बताना अलाउड नहीं है, क्योंकि आपको डेवलपर अकाउंट लगेगा और उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। अगर आपने ऑलरेडी बेटा 1 करके रखा है तो बेटा 2 का अपडेट जो है सेटिंग में जाके आप इंस्टॉल कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.